हेलो दोस्तों, आज हम कीबोर्ड में ए से लेके जेड तक shortcut की के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का सभी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक तुरंत पहुंचे। तो धन्यवाद। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमने सबसे पहले MS Word को ओपन कर लिया है। MS Word को ओपन करने के बाद अब यहाँ से हम ए से लेके जेड तक फार्मूला का यूज करेंगे, shortcut की देखेंगे उसका ए से लेके जेड तक क्या होता है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, देखिए आपका दिखाई दे रहा है कंट्रोल ए। कंट्रोल ए से सेलेक्ट ऑल यानी पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो किस तरीके से होगा, चलिए हम एक एक के बारे में आपको बेहतर तरीके से बताते हैं। तो हम MS Word को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ओपन करने के बाद इसमें एक फार्मूला होता है, पैराग्राफ लिखने के लिए फार्मूला का यूज हम कर लेते हैं, बराबर R A N D rand command दे करके शिफ्ट के साथ ओपन, शिफ्ट के साथ क्लोज ब्रैकेट देने के बाद हमें इंटर बटन प्रेस कर देना है और यहाँ से कंट्रोल ए कंट्रोल सी से कॉपी करके एक बार इसे और पेस्ट कर दे रहे हैं हम इसको। देखिए इस तरीके से हमारा ये टेक्स्ट आ चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे बोला गया कि कंट्रोल ए यानी सेलेक्ट ऑल, पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए, यानी MS Word में जो यहाँ पे टेक्स्ट दिया है, इस पैराग्राफ को हमने लिया है, इसे हम एक ही बार में सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमें कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस यानी यहाँ पे दिया है आपको कंट्रोल के साथ ए बटन दबाना है, तो हमारा क्या होगा, पूरा पूरा जो हमारा टेक्स्ट है पैराग्राफ ये पूरा पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। अब ये आपका एक में ये है कंट्रोल ए का मतलब होता है यहाँ पे अगर हम कोई शेप भी ले ले रहे हैं, यहाँ से देखिए इस तरीके से पिक्चर शेप कुछ भी हम यहाँ पे रख ले रहे हैं, तो ये उसके साथ ये भी आपका सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट का मतलब इस पैराग्राफ में जितना भी चीज़ रहेगा क्या होगा, पूरा पूरा सेलेक्ट हो जाएगा इस तरीके से। ये हुआ हमारा कंट्रोल ए यानी ऑल सेलेक्ट। अब यहाँ दूसरा हम देख लेते हैं कंट्रोल बी यानी बोल्ट। सेलेक्ट किए हुए मैटर को ये क्या कर देता है, थोड़ा सा बोल्ड कर देता है यानी मोटा कर देता है। किस तरीके से करता है चलिए हम एक बार इसे चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे हम MS Word में आ जाते हैं और यहाँ पे हमें टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल के साथ बी बटन को दबाना है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से ये थोड़ा सा मोटा दिखाई दे रहा है आपको। इस तरीके से हम इसे बोल्ड कर सकते हैं यानी टेक्स्ट को थोड़ा सा मोटा कर सकते हैं बोल्ड के ज़रिए। दूसरा shortcut की हम यहाँ पे देख लेते हैं कंट्रोल सी। सी से होता है कॉपी। सेलेक्ट किए हुए मैटर को कॉपी करने के लिए इसका यूज किया जाता है। कॉपी मतलब होता है डुप्लीकेट। किस तरीके से होगा आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम आ गए MS Word में। यहाँ से मैंने इतना टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद हमने कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद अब यहाँ पे हम नीचे चले आते हैं। इसी टेक्स्ट को यहाँ पे हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। पेस्ट का shortcut की होता है कंट्रोल के साथ we button press करेंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। ये आप आगे हम बताएंगे कंट्रोल we के बारे में, लेकिन यहाँ पे आपको कट को कॉपी किए गए मैटर को दिखाने के लिए ये चीज़ हमने बताया। यानी यहाँ पे जो मैटर है यहाँ पे भी मैंने पेस्ट कर दिया, यानी हूबहू उसी की तरह एक और कॉपी बना के मैंने पेस्ट कर दिया। ये होता है कॉपी।
फिर हम चले जाते हैं, यहाँ पे दिया है control D, control plus D यानी फंट, फंट विंडो ओपन करने के लिए। यहाँ पे दिया है फंट विंडो ओपन करने के लिए कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस करेंगे। तो कंट्रोल के साथ डी बटन को हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पे फंट स्टाइल यहाँ पे चालू हो जाता है। यहाँ से हम इस टेक्स्ट को यहाँ से बोल्ट भी कर सकते हैं, ये बोल्ट इटैलिक, ये आगे चल के हम आपको बताएंगे बोल्ट इटैलिक। यहाँ से टेक्स्ट की साइज़ को हम एक ही बार में सेलेक्ट करके बड़ा भी कर सकते हैं। ये होता है आपका, जैसे मान लो यहाँ पे कंट्रोल ए किया है मैंने, कंट्रोल डी कर लिया। अब यहाँ से हम बोल्ट भी कर सकते हैं, उसकी साइज़ को यहाँ से हम इंक्रीज डिस्प्ले यानी बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। यहाँ से क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आप इस तरीके से वो चेंज हो जाएगा। ये होता है कंट्रोल डी। इसका एक काम और होता है, यहाँ से अगर हम किसी पिक्चर को लिए हैं, मान लो मैंने यहाँ से एक पिक्चर को इंसर्ट कर लिया, ये पिक्चर हमारा यहाँ पे इंसर्ट है। इस पिक्चर को हम यहाँ पे रख लेते हैं और देखिए ये कंट्रोल डी का यहाँ पे काम और होता है, सेलेक्ट किए गए मैटर को ये डुप्लीकेट भी बना देता है। कंट्रोल डी पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आप इसका डुप्लीकेट ये बना दिया। ये होता है कंट्रोल डी। इसका काम यानी दो होता है, एक तो होता है हमारा पे यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल को भी लेके आता है यहाँ से, और यहीं से हमारा किसी भी मैटर को ये जो पिक्चर है शेप्स लाए हैं उस चीज़ को ये डुप्लीकेट भी बना देता है। फिर हम तीसरा देख लेते हैं, यहाँ पे यहाँ पे दिया है कंट्रोल डी हो गया आपका, कंट्रोल प्लस ई दिया है सेंटर टेक्स्ट को, यानी यहाँ पे क्या दिया है टेक्स्ट को सेंटर में लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। किस तरीके से होगा आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो ये जो हमारा मैटर है, मान लो यहाँ पे मैंने किसी वर्ड को टाइप किया, मैंने computer के बारे में यहाँ पे लिखा है तो computer के बारे में ही यहाँ पे टाइप कर देना है, सी ओ एम computer का मैंने यहाँ पे टाइप किया और फिर यहाँ से मैंने इस मैटर को सेलेक्ट कर लिया और कंट्रोल के साथ ई बटन दबाया तो आप देख सकते हैं कि ये आकर के मैटर यहाँ पे सेंटर यानी बीच में आ चुका है। ये होता है सेंटर करने के लिए आपका ये काम आता है। फिर यहीं पे दिया है आपका, इसके नीचे आ जाते हैं कंट्रोल प्लस एफ यानी फाइंड, किसी भी शब्द को फाइंड यानी खोजने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो फाइंड क्या होता है, किसी भी टेक्स्ट को हम खोज सकते हैं। किस तरीके से यहाँ पे हम आ जाते हैं देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया और कंट्रोल के साथ मैंने एफ बटन को प्रेस कर दिया। अब यहाँ पे बोला गया है कंट्रोल एफ से क्या होता है, फाइंड होता है। हाँ, यानी किसी भी लिखे गए पैराग्राफ में किसी भी हम टेक्स्ट को बहुत ही आसानी से खोज सकते हैं। तो किस तरीके से मान लो हमको यहाँ पे ये द लिखा हुआ है, इस द को हमें इस पैराग्राफ में खोजना है कि कितनी जगह पे द लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पे द को टाइप कर देते हैं और यहाँ से हम फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वो खोज रहा है, उस टेक्स्ट को बारी बारी से ये खोज के दिखा रहा है। तो इस तरीके से हमारा फाइंड का उपयोग किया जाता है। फाइंड मतलब होता है खोजना। फिर यहाँ से हम आ जाते हैं, फाइंड हो गया आपका। फिर यहाँ पे कंट्रोल प्लस जी दिया है, जी का मतलब है गो टू, गो टू का मतलब है किसी लाइन या पैराग्राफ पे आपको डायरेक्ट ये पहुंचाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं MS Word में और यहाँ पे क्लिक कर देते हैं कंट्रोल के साथ जी बटन। अब जी बटन यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पैराग्राफ पे जाना है, लाइन पे जाना है, तो डायरेक्ट हम इसी पे जा सकते हैं। तो मान लो हमें तीसरे पैराग्राफ पे जाना है, यहीं पे तीसरे वाले पैराग्राफ पे क्लिक करके गो पे क्लिक करेंगे तो ये हमें उस पैराग्राफ पे डायरेक्ट पहुँचा देगा। यहाँ पे आ जाते हैं, पैराग्राफ सेलेक्ट कर लेते हैं नीचे आकर के। आप देख सकते हैं डायरेक्ट इसने हमें यहाँ पे तीसरे लाइन पे पहुँचा देगा। यहाँ से हमने क्या किया, पेज, मान लो यहाँ पे पेज ही मैंने ले लिया है, दो तीन पेज अगर हमने यहाँ पे ले लिया है, कंट्रोल, ये मैंने दो तीन पेज ले लिया है। इसमें अगर हमको पहुँचना हो तो इस तरीके से हम डायरेक्ट उस पेज पे पहुँच सकते हैं, उस पैराग्राफ पे बहुत ही आसानी से पहुँच सकते हैं। इस तरीके से होगा, आपको हम दिखा के दिखाते हैं। यहाँ पे हम आ गए, ये देखिए आप यहाँ पे हैं और यहीं पे जा कर के कंट्रोल के साथ जी बटन को प्रेस करना है और यहीं से आपको पेज को सेलेक्ट, अगर आपको तीसरे पेज पे जाना है तो यहीं से जा कर के गो टू पे क्लिक करेंगे तो हम तीसरे पेज पे देखिए आ गए। ये होता है गो टू का, किसी भी लाइन या पेज पे जाने के लिए इसका यूज किया जाता है। गो टू मतलब होता है पहुँचना। अब फिर हम देख लेते हैं यहाँ पे कंट्रोल प्लस एच यानी रिप्लेस, किसी भी शब्द को रिप्लेस करने के लिए, चेंज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। किसी भी शब्द को चेंज करने के लिए इसका यूज किया जाएगा। तो हम आ जाते हैं पैराग्राफ में। अब यहाँ पे मैंने लिखा है, मान लो कंट्रोल के साथ मैंने एच को प्रेस किया। अब यहाँ पे मान लो द लिखा है मैंने, इस द को हमें किसी दूसरे नाम से चेंज करना है। तो मान लो हमें द नहीं चाहिए था, यहाँ पे दैट चाहिए था, तो हम यहाँ पे दैट को टाइप कर लेते हैं, T H A T, that को मैंने टाइप किया। यहाँ पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसे रिप्लेस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो जहाँ जहाँ पे हमारा द रहेगा उस जगह पे दैट आ जाएगा। आप देख सकते हैं उस जगह पे ये दैट करता हुआ चला जा रहा है, यानी कि ये क्या होता है, चेंज करने के लिए। रिप्लेस मतलब होता है चेंज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ पे हमारा वर्ड द लिखा हुआ है वहाँ पे ये दैट कर दे रहा है। ये होता है रिप्लेस यानी चेंज करने के लिए। यहीं पे दिया है रिप्लेस ऑल, इस पर क्लिक कर देंगे तो जितना जगह पे हमारा द रहेगा उस जगह पे ये दैट कर देगा। तो आपको ये भी समझ में आ चुका होगा। अब आ जाते हैं यहाँ पे आई के बारे में। कंट्रोल प्लस आई, आई मतलब होता है इटैलिक, टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए। अब इटैलिक क्या होता है, यानी टेक्स्ट को थोड़ा सा तिरछा करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो क्या करेंगे, पहले हम इस मैटर को कंट्रोल ए से सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे कंट्रोल के साथ हम आई बटन को दबाएंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ मैटर आपका इस तरीके से तिरछा हो रहा है। ये होता है इटैलिक, यानी लिखे हुए टेक्स्ट को ये थोड़ा सा तिरछा कर देगा। इसका काम होता है इटैलिक का। फिर हम आ जाते हैं यहाँ पे जस्टिफाई, कंट्रोल प्लस जे, इसका काम होता है टेक्स्ट को जस्टिफाई करने के लिए, यानी जैसे का था हमारा उस तरीके से कर सकते हैं। मान लो हमने इस टेक्स्ट को यहाँ से सेंटर में कर दिया है, यहाँ राइट में कर दिया है, तो इस टेक्स्ट को हम जैसे का था वैसे कर सकते हैं। सेलेक्ट किया मैंने और कंट्रोल जे पे क्लिक किया तो ये क्या करेगा, जहाँ से था वहीं पे ला करके रख देगा। इसका एक काम और होता है, कंट्रोल के साथ ए पैराग्राफ को मैंने एक कंट्रोल ए से सेलेक्ट कर लिया है और कंट्रोल के साथ जे दबाएंगे तो आप देख सकेंगे कि यहाँ से तो अभी लाइन सीधी है, इधर से भी दोनों तरफ से आप देख सकते हैं इसकी जो लाइन है ये डायरेक्ट सीधी हो चुकी है। आप इधर भी देख सकते हैं, इधर भी देख सकते हैं। जस्टिफाई करने का ये भी एक तरीका है, फ़ायदा है आपका। फिर नीचे हम चले जाते हैं, जे हो गया। अब कंट्रोल के से क्या होता है, के मतलब होता है हाइपर लिंक। हाइपर लिंक इसे इंसर्ट कराने के लिए इसका यूज किया जाता है। हाइपर लिंक क्या होता है, मान लो हमें इसी में किसी भी पैराग्राफ ये किसी भी फाइल का लिंक इसमें रखना हो, लाना हो, तो हम यहाँ पे कंट्रोल के साथ के बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जितना भी फाइल आपको दिखाई दे रहा है इसका लिंक के प्रोवाइड के ज़रिए हम यहाँ पे अपने पैराग्राफ यानी पेज पे मंगा सकते हैं। तो मान लो हमने किसी भी फाइल को यहाँ से डॉक्यूमेंट नाम से है ये फाइल, या तो फुल फॉर्म इनवलोप, किसी भी ये यहीं से ले लो आप, कोई भी फाइल यहाँ से उठा लेते हैं, ऐसी फाइल को हम उठा लेते हैं और यहाँ से ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये लिंक के द्वारा प्रोवाइड हो चुका है। ये जो हमारा आया है फाइल, अभी हमने कंट्रोल के से मंगाया है हाइपरलिंक के द्वारा, तो ये लिंक के द्वारा। अब यहाँ पे बोल रहा है control click to follow link, यानी कंट्रोल बटन दबा करके आप कंट्रोल बटन दबाएंगे तो इस तरीके से हैंड का सिंबल बनेगा। आप देख सकते हैं हैंड का सिंबल बन रहा है, तो इसी पे हमें एक बार क्लिक कर देना है। तो यानी जो भी इस फाइल से अटैच रहेगा इस हाइपरलिंक से डायरेक्ट वो ओपन करके आपको दे देगा। तो यही आपका अटैच था उससे जो आपको ओपन करके दिया। ये होता है हाइपरलिंक। यहाँ से कट कर देते हैं और यहाँ से इसे डिलीट कर दीजिए। आपको हाइपरलिंक भी समझ में आ चुका होगा। फिर हम आ जाते हैं यहाँ पे नीचे यल दिया है कंट्रोल प्लस यल, यानी लेफ्ट अलाइन, टेक्स्ट को लेफ्ट में ले जाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो मान लो हमने इस टेक्स्ट को इधर कर दिया है, यहाँ पे मैंने इस टेक्स्ट को किया है। अब इसी टेक्स्ट को हम कंट्रोल के साथ यल बटन पे क्लिक करेंगे तो ये कहाँ आ जाएगा, लेफ्ट अलाइन में आ जाएगा। ये होता है लेफ्ट करने के लिए। फिर नीचे आ जाता है, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस यम, यानी इंडेंट को बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो यहाँ से हम आ जाएंगे MS Word में और इंडेंट को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ हम एम बटन पे प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं आप इसका जो इंडेंट है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, खिसक रहा है, यानी जो हमारा टेक्स्ट है वो धीरे धीरे खिसक रहा है। ये होता है इंडेंट, कंट्रोल एम के साथ जो आपका काम कर सकता है। जहाँ पे भी हमको इस टेक्स्ट को रखना हो आराम से हम रख सकते हैं।
फिर नीचे हम आ जाते हैं, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस एन यानी न्यू। न्यू से क्या होता है, न्यू फाइल को ओपन करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो कंट्रोल के साथ हम एन प्रेस करेंगे तो यहाँ से डायरेक्ट क्या होगा, आपका एक नया विंडो के साथ नया पेज आ जाएगा। ये होता है कंट्रोल के साथ एन, यानी नया पेज लेने के लिए एक विंडो के साथ। यहाँ से कट कर देंगे। फिर दूसरा हम आ जाते हैं, यहाँ पे दिया है ओ ओपन, यानी कंट्रोल प्लस ओ से क्या होगा, ओपन, किसी भी फाइल को खोलने के लिए इसका यूज किया जाता है। किस तरीके से, मान लो हमने MS word में आ गए, अब कंट्रोल के साथ ओ बटन मैंने प्रेस किया तो यहाँ से देख सकते हैं आप किसी भी फाइल को ये ओपन करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो डायरेक्ट हम किसी भी फाइल को यहाँ से मंगा सकते हैं। तो आ जाइए, जो भी फाइल आपको मंगाना हो यहाँ से क्लिक कीजिए और यहाँ से क्लिक कीजिए, फिर ओपन पे क्लिक कर दिए तो ये देख सकते हैं आप वो फाइल डायरेक्ट हमारी यहाँ पे आ जाए। किसी फाइल को हम डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। हाँ, ये होता है ओपन का काम। फिर नीचे हम आ जाते हैं, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस पी, यानी प्रिंट करने के लिए, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी का यूज़ किया जाता है। किस तरीके से होगा, हम MS word में आ जाते हैं और कंट्रोल के साथ पी बटन को प्रेस कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए जो भी आपका ऑप्शन यानी प्रिंटर रहेगा उसे यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ से पूछेगा ऑल, आपको जितना पैरा पूरा पेज है पूरा निकालना हो तो ऑल पे क्लिक कर देंगे, नहीं तो करंट यानी जिस पेज पे हम वो पेज निकालेगा। पेज बाय निकालना यानी पहला और दसवां पेज को निकालना, उससे पहले हमें किसी पेज को नहीं निकालना, तो पेज पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम दस को और यहाँ पे कामा लगा करके मान लो तेरह वाले पेज यानी यही दोनों पेज को हमें उनको निकालना है, तो यहाँ से सिलेक्ट करके यहाँ से ओके कर देंगे तो आपका निकल जाएगा। यहाँ पे दिया है आपको एक पेज का कितना कॉपी निकालना है, तो यहाँ से भी ये भी सेलेक्ट करके हम ओके करके निकाल सकते हैं। फिर नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस क्यू यानी पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को रिमूव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, मान लो पैराग्राफ में मैंने यहाँ पे इसे बोल्ड कर दिया, टेक्स्ट को रेड कर दिया, तो मान लो इस चीज़ को ये रिमूव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आपको दिया था कंट्रोल प्लस क्यू, तो क्यू बटन को हम प्रेस करेंगे, कंट्रोल क्यू बटन दबाएंगे तो ये क्या होगा आपका रिमूव होता है, फॉर्मेट को ये रिमूव करता है। कुछ इस तरीके से आपका क्या करेगा, ये रिमूव कर देगा। ये चीज़ यहाँ से भी होगा, फॉर्मेट रिमूव से क्लिक करो यहाँ पे और यहाँ से भी हम रिमूव इसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। मान लो टेक्स्ट को मैंने रेड कर दिया, यहाँ से रिमूव करना हो तो कंट्रोल क्यू से यहाँ से आ जाओ, सेलेक्ट करो और यहाँ से इसे भी, यहाँ से भी हम रिमूव कर सकते हैं फॉर्मेटिंग को। जो भी फॉर्मेट हम इसमें कर रहे हैं, इधर उधर टेक्स्ट को कर रहे हैं, उसको हम स्थिर करने के लिए डायरेक्ट वो भी कर, मान लो यहाँ से मैंने ये किया, ये किया इस तरीके से, तो ये क्या होगा, सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल क्यू कर देंगे आप।
कंट्रोल क्यू करने से ये टेक्स्ट आपका जैसे कि था वैसे में हो जाएगा फिर। हाँ, फिर यहाँ पे नीचे आ जाते हैं, कंट्रोल आर दिया है, आर मतलब होता है राइट टेक्स्ट को राइट में ले जाने के लिए इसका यूज किया जाता है। सेलेक्ट कीजिए और कंट्रोल के साथ आर बटन दबा दीजिए तो ये राइट में सीधे डायरेक्ट लेके चला जाएगा। ये होता है राइट, यानी टेक्स्ट को राइट में ले जाने के लिए इसका यूज किया जाता है। इससे होगा आपका इंटरनेट में पेज को रीड करने के लिए भी इसका रीलोड करने के लिए इसका यूज भी किया जाता है। कंट्रोल एस यानी सेव करने के लिए बनाए गए डॉक्यूमेंट को सुरक्षित रखने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं और कंट्रोल के साथ एस दबा देते हैं। इससे हम यहाँ पे लोकेशन पूछेगा किस जगह पे आप इसे रखना चाहते हैं, तो आप इसे रख सकते हैं और किस नाम से इसे सेव करना चाहते हैं ना, इस नाम देखने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे तो वो आपका नाम लिख के आ जाएगा। ये होता है कंट्रोल एस यानी सेव करने के लिए। फिर दिया है कंट्रोल प्लस टी, टी का होता है न्यू टैब, फिर हैंगिंग, हैंगिंग दिया है इंडेंट, फिर इंटरनेट के ब्राउज़र में आपको नया टैब को ओपन करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो अगर हम इंटरनेट चालू किए हैं तो यहाँ से हम नया नया टैब भी कंट्रोल टी के साथ चालू कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से नया टैब भी चालू हो गया। हाँ, फिर इसी में दिया है आपका यहाँ पे न्यू, न्यू टैब, यहाँ से न्यू टैब भी हम कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है कंट्रोल टी के साथ टी बटन दबाने से न्यू टैब भी आपका आता है। देखिए यहाँ पे चालू हो रहा है ये टैब आपका इस तरीके से। फिर नीचे हम आ जाएंगे, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस यू, यह यू मतलब होता है अंडरलाइन। लिखे गए पैराग्राफ के नीचे हम लाइन लाने के लिए इसका यूज किया जाता है। आप देख सकते हैं कि इसके नीचे पूरा पूरा लाइन आ चुका है। कंट्रोल के साथ सेलेक्ट कीजिए ये और यू बटन दबा देंगे तो आपका वो लाइन आ जाएगा इसके नीचे, यानी अंडरलाइन देने के लिए इसका यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस वी आपको दिखा चुका है कट या कॉपी किए गए मैटर को यह क्या करता है, पेस्ट करके दिखाता है। हाँ, तो यहाँ पे मान लो मैंने इसे सेलेक्ट किया, कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया और यहाँ पे आकर के हम इसे पेस्ट कर देंगे। कंट्रोल के साथ बी बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं जो मैंने यहाँ से कॉपी किया था मैटर यहाँ आपका आके पेस्ट हो चुका है। यहाँ वाला मैटर यहाँ पे आकर के पेस्ट हो चुका है। तो इस तरीके से हम पेस्ट का यूज करते हैं, जिसका shortcut की होता है कंट्रोल प्लस वी। हाँ, कंट्रोल प्लस डब्लू यानी क्लोज, किसी भी ओपन विंडो को बंद करने के लिए इसका यूज किया जाता है। मान लो यहाँ पे मैंने इस विंडो को ओपन किया है तो यहाँ से हम इसे कंट्रोल के साथ डी बटन दबाएंगे तो ये क्या होगा, यहाँ से ये दिया है control plus W button, control के साथ डब्लू बटन दबाएंगे तो यहाँ से ये क्लोज़ करने के लिए कहेगा। तो अगर हम यहाँ पे नो कर देंगे तो ये क्या होगा, पूरा पूरा क्लोज़ हो जाएगा आपका। हाँ, कंट्रोल के साथ एन, तो इस तरीके से आपका ये यूज किया जाता है इसका। हम्म, फिर नीचे हम आ जाते हैं, यहाँ पे दिया है कंट्रोल प्लस एक्स है, यानी कट, टेक्स्ट को कट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अब कट क्या होता है, इस स्थान पे हमें उस चीज़ को अगर नहीं चाहिए तो यहाँ से हम कंट्रोल एक्स बटन दबाएंगे तो वहाँ से हट जाएगा। और जहाँ पे हमको रखना है, जैसे यहाँ पे हमको लाना है तो कंट्रोल के साथ बी बटन दबाएंगे तो यहाँ पे ये मैटर आ जाएगा। आप इसको देख सकते हैं, कंट्रोल के साथ मैंने एक्स किया तो यहाँ से ये हट गया। आपको यहाँ पे रखना है तो कंट्रोल के साथ वी बटन दबाएंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। हम्म, जहाँ से यहाँ से मैटर हटा करके हम यहाँ पे ला सकते हैं। कंट्रोल एक्स यानी कट करके हम दूसरे जगह पे लेके जा सकते हैं। कंट्रोल प्लस वाई से होता है रीडो, यानी जो भी हम यहाँ पे चेंजिंग किया कंट्रोल के साथ हम जेड प्रेस करेंगे तो जहाँ पे था हमारा उस तरीके से जो भी मैंने चेंजिंग किया वो उस तरीके से आ जाएगा। हाँ, अगर आपका पूरा गायब हो जाता है तो यहीं पे दिया है कंट्रोल प्लस वाई। अब वाई आपका अंडो दिया है, रीडो दिया है। अंडो से क्या होगा, यहाँ से गायब होता है, रीडो से क्या होता है उसे लाया जाता है। मान लो जो भी मैटर हमारा अभी गायब हुआ है, कंट्रोल के साथ वाई बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं पूरा मैटर हमारा आता हुआ चला जा रहा है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और आप इसका पीडीएफ लेना चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल हमारे यूट्यूब चैनल पे ज्वाइन है, इसका लिंक जुड़ा हुआ है, आप वहां पे जा कर के इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ आपको वहाँ पे पूरा मिल जाएगा। और सारे बहुत सारे पीडीएफ वहाँ पे रखे गए हैं। MS Word को मैंने पढ़ा है, उसका भी पीडीएफ वहाँ पे रखा गया है, तो आप जा कर के वहाँ से ले सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसे फॉर्मेटिंग किया है, बनाया है। तो चलिए हम यहीं पे वीडियो को क्लोज़ करते हैं।